नमस्कार साथियो आयुर्वेद में तेलों का बहुती महत्व है उसमें से एक है प्रसारणी तेल इस वीडियो के अंतरगत इस तेल की जानकारी फायदे इसे बनाने की वीधी इसके उप्योग ये सब कुछ में बताने का आपको प्रयास करूंगा तो वीडियो को पूरी ले प्रसारणी इसी नाम से जड़ी बूटी वालों के यहां प्राप्त हो जाती है यह प्रसारणी की 60 ग्राम मात्रा को 180 ग्राम जल में डाल कर काड़ा बनाए जब चोथाई पानी बच जाए तब इसे उतार कर छान ले अब इस काड़े में 40-40 ग्राम तिल का तेल दही और रमक बच प्रसारणी देवदारू प्रासना गच पीपल भिलावा सोंफ तत जटा मासी ले इन सभी प्रदारतों का कलक करे अर्थात इने पीसकर इनका रस निकाले सुसक वने की स्थीति में प्रयाप्त जल के साथ पीसकर इनका कलक करे अब इस कलक को उप्रोक्त तेल आदी मिसरन में मिलाएं जिस जो हमने पेले मिलाया था जिस मिसरन में तेल गोदुग दादी थे इसके पच्चात इस संपुर्ण मिसरन को अगनी पर चड़ा कर ओटाए मिलाप्त जब तेल मात्र बाकी रहे तब इसे उतार कर छान ले यह प्रसाड़नी तेल के नाम से विख्या थे अनेक वायू रोगों पर अपना विलक्षन प्रभाव दर्साने वाला यहां एक दीविय तेल ही इसके प्रियोक से कई प्रकार के लाव होते हैं प्रसाड़नी तेल इसी नाम से आपको बना बनाया बजार में उपलब्द होता है यदि आप इसे ओनलाइन खरीदना चाहते हैं तो रिस्क्रिप्षन बॉक्स में लिंक दे रखिए प्रसाड़नी तेल के लाव इसकी मालिस करने से कफ तथा वात्विकार लुप्त हो जाते हैं इस तेल की मालिस से खंज वायू जो की मनिश्य को तेड़ा कर देती हैं तथा पंगु वायू जो की मनिश्य को पंगु बना देती हैं ये दोनों ही प्रकार की वायू का नास होता है कूबड पर इस तेल की हलकी मालिस करने से उसका बढ़ना रुक जाता है तथा उसका गटना शने शने होने लगता है लकवा होने पर या जिस अंग में आपको लकवा हुआ है उस अंग पर इस तेल की मालिस करने से बहुती लाव होता है इसकी हलकी सी मालिस ठोड़ी पर करने से उसका दर्द दूर हो जाता है पीट दर्द में पीट में इसकी मालिस करने से पीट दर्द तथा पीट की जखड़न दूर हो जाती है गर्दन की जखड़न में गर्दन की जखड़न पर इस तेल की मालिस करने से बहुत लाव होता है कमर दर्द तथा कमर की जखड़न पर सुभा साम इस तेल की मालिस करने से सिग्रही अराम होता है यहाँ सभी जानकारी निरोग दुनिया प्रकासित चमतकारिक तेल पुष्टक से ली गई है यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है और इस प्रकार तेलों की जानकारी आप और प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चेनल आयुर्वत के पन्नों से जुड़ें धन्यवाद बंदे मात्रम